कोलकाता केस में सुप्रीम कोर्ट में जब सुनवाई हुई, उस दौरान वो दो महिलाएं कौन थी जिनके आने से कोर्टरूम का पूरा सिनेरियो बदल गया। उन दो महिलाओं ने जैसे ही सुनवाई में एंट्री ली, वहां मौजूद सीजेआई भी उन दो महिलाओं की बातें सुनता रह गया, क्योंकि जिस बेधड़क अंदाज से उन दो महिलाओं ने अपनी बात रखी, साथ ही उन्होंने कहीं ना कहीं सीबीआई पर भी इनडायरेक्टली तरीके से सवाल उठाए और साथ ही डॉक्टर के माता-पिता की भी बात आके रखी जो इस समय तक दबाई जा रही थी। कोलकाता केस में आज सुनवाई में जिस तरह से सीबीआई को भी कहीं ना कहीं आज सुप्रीम कोर्ट ने थोड़ा और वक्त दिया है, क्योंकि जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि सीबीआई को सही तरीके से समय नहीं मिल पा रहा है कि वो सबूत जुटा ले, और साथ ही जो मेन मुद्दा इस पूरे केस में खड़ा होता है वो है कि आखिरकार वो 27 मिनट का वीडियो क्यों पेश किया गया था कोर्ट में। पहली सुनवाई आपको याद होगी कि इससे पहली सुनवाई में भी उस वीडियो का जिक्र किया गया था जिसमें सीबीआई से सबूत मांगे गए थे कि उस 27 मिनट का वीडियो हमें नहीं चाहिए, बल्कि 7 से 8 घंटे के दौरान उस सेमिनार हॉल में क्या हुआ है, उस कॉलेज के अंदर किसने एंट्री ली है, किसने एग्जिट लिया है, हमें पूरा वीडियो चाहिए। और इस बार की सुनवाई में भी यही बात उठी कि 27 मिनट के वीडियो के आगे सीबीआई जो है सबूत जुटाए, क्योंकि जिस तरह से 90 दिनों का वक्त दिया गया है और सीबीआई को इस समय पूरे तरीके से कहीं ना कहीं वक्त नहीं मिल पा रहा है कि वो सेमिनार हॉल का या आरजीकर मेडिकल कॉलेज के अंदर जाकर के सबूत जुटा पाए। इस पूरे, अ, मुद्दे में जो दो महिलाओं का नाम सबसे ज्यादा चर्चा में आ रहा है, इस पूरे घटना में विस्तार से बात करने के लिए मेरे साथ अभिषेक मौजूद हैं। अभिषेक, दो महिलाओं का जिक्र काफी ज्यादा हो रहा है, दो महिलाएं जो वकील हैं, हालांकि एक वकील आपको बता दूं कि जूनियर डॉक्टर्स की तरफ से आई थी और जो दूसरी वकील थी वो डॉक्टर के माता-पिता के तरफ से कोर्ट रूम में पेश हुई थी। सबसे पहले कोर्ट रूम का सिनेरियो डिस्कस करेंगे। अभिषेक, आज कोर्ट रूम में क्या-क्या हुआ है?
जब पहले वीडियो में हम लोग बता रहे थे नंदनी, तो उस वक्त सुनवाई चल रही थी और सुनवाई की बातें सामने आ रही थी। तो इसके बाद जब सीजेआई चंद्रचूड़, जेबी पारदीवाला और मनोज मिश्रा की बेंच, तीनों की बेंच बैठी थी, तब ये दो महिला वकील जब एंट्री लेती हैं और अपनी बातें जब जिस हिसाब से ये रखती हैं, ये काफी सीनियर वकील हैं, देश जानता है इनके बारे में। पहली वकील हैं इंदिरा जयसिंह और दूसरी वकील हैं वृंदा ग्रोवर। लेकिन जिस हिसाब से ये अपनी बातें रखती हैं वो काफी चौंकाने वाली हैं। जैसे कहते हैं सीबीआई की अगर किसी केस में एंट्री हो जाए तो इंसाफ मिल जाता है, वैसे ही महिलाओं के केस में अगर इन दोनों वकीलों की एंट्री हो जाए तो महिलाओं के लिए इंसाफ मिलना आसान हो जाता है। वो क्यों कहा जाता है और इसके पीछे की कहानी क्या है उस पे मैं आऊंगा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में इन दोनों ने कैसे अपनी बात रखी है मैं वो पहले बताता हूं। इंदिरा जयसिंह ये कहती हैं कि मैं जूनियर डॉक्टर की ओर से आई हूं, हमने उनके नाम सीलबंद लिफाफे में सीबीआई को सौंपने का सोचा है, अगर आप कहेंगे तो पहचान चुकी उजागर नहीं करना है, इसलिए हम सीबीआई को सीलबंद सौंपे में लिफाफे में नाम दे सकते हैं। और ये वो लोग हैं जो घटना स्थल पे मौजूद थे लेकिन उनकी जरूरत वहां पे नहीं थी।
जिसके जवाब में सीजेआई को यह कहना पड़ता है कि पांच दिन की देरी के चलते सीबीआई ऑलरेडी हैंडीकैप है। मतलब आप समझिए कि उनके पास सीबीआई को, सीजेआई को यह कहना पड़ रहा है कि सीबीआई हैंडीकैप है क्योंकि वो सबूत नहीं जुटा पा रही है। जिसके बाद ये हालत हो गई कि जब इंदिरा जयसिंह गुस्से में आती हैं और वो ये कहने लगती हैं कपिल सिब्बल से कि आप दिल पे हाथ रख के कहिए कि आप झूठ नहीं बोल रहे हैं, जो लोग वहां मौजूद थे वो कमेटी के लोग थे। सिब्बल कहते हैं हाँ, लेकिन सच्चाई ये है नंदिनी कि इंदिरा जयसिंह ये बात बताती हैं कोर्ट को कि जो लोग वहां मौजूद थे उनका ना तो किसी कमेटी से कोई लेना देना था और ना ही उनका किसी जांच से लेना देना था। इनका ये इशारा था कि वो लोग सबूत मिटाने के लिए वहां मौजूद थे और इसी बात पर बहस हो रही थी कोर्ट में। तब इंदिरा जयसिंह का गुस्सा फूट पड़ा।
जिस तरह से घटना स्थल के काफी सारे वीडियो भी सामने निकल के आए थे अभिषेक, और ये बात काफी पहले से चलती आ रही थी कि घटना स्थल पे जिस तरह से हमने वीडियो भी देखा, इससे पहले जो भी हमारी चर्चा हुई है उसमें हमने अपने दर्शकों को वो वीडियो भी दिखाया हुआ है कि घटना स्थल पे आप खुद देख सकते हैं कि कितनी भीड़ थी। हालांकि उस कॉलेज में मौजूद डॉक्टर्स का भी यही कहना था कि जब घटना हो चुकी थी उस दौरान वो लोग भी वहां देखे गए जो इससे पहले हॉस्पिटल में कभी दिखे ही नहीं। और अगर आपको कोई फॉरेंसिक टीम बुलानी थी, आपको कोई जांच कमेटी बुलानी थी, तो वहां के सीनियर्स को आप बुलाते। आपने ऐसे ऐसे लोगों को बुलाए जिनका नाम शायद social media में बाद में कुछ और निकल के आया और जब सुनवाई हुई तो उनका नाम कुछ और निकल के सामने आया था। अच्छा, इंदिरा जयसिंह ने कपिल सिब्बल को जिस तरह से फटकार लगाई है, और भी कई सारी बातें जो है कपिल सिब्बल और इंदिरा जयसिंह के बीच में हुई है। मैं चाहूंगी अभिषेक आप एक बार उसका भी जिक्र करिए।
हाँ, वही कपिल सिब्बल को जिस हिसाब से ये कह रही हैं कि आप दिल पे हाथ रख के कहिए, कपिल सिब्बल अगर आप सुनेंगी तो ये कहेंगे कि कपिल सिब्बल के अंदर कौन सा दिल है। कपिल सिब्बल ये कह रहे थे सुप्रीम कोर्ट में कि साहब इस मामले की लाइव स्ट्रीमिंग रुकवा दीजिए। वो ये कह रहे थे कि इसकी लाइव स्ट्रीमिंग नहीं होनी चाहिए क्योंकि जो हमने 40 सालों के करियर में कमाया है, अपने पूरे करियर में जो कमाया है, वो हमारी छवि धूमिल हो रही है। अब आप बताइए कि वो जिस तरीके का केस ले रहे हैं, जिस तरीके से ममता सरकार का पक्ष रख रहे हैं, उस सरकार को बचाने की बात कर रहे हैं जिस सरकार में सबूत मिटाए गए, वो बाकायदा कोर्ट में खड़े होकर ये कहते हैं कि हम पे मतलब हमारी छवि धूमिल की जा रही है और ऐसा लग रहा है कि हम आरोपियों को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। कपिल सिब्बल बड़े वकील हैं और रहेंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं हो सकता कि आप इस तरीके की दलील पेश करें। कपिल सिब्बल जब ये बात कह रहे थे तो इंदिरा जयसिंह को गुस्सा आना, एक महिला होने के नाते, महिला अधिकारों के लिए लड़ने वाली वकील होने के नाते गुस्सा आना लाजमी था। और इस बात पे वो बाकायदा सिब्बल से भिड़ जाती हैं सीजेआई के सामने कि आप दिल पर हाथ रखकर कहिए कि बात जो आप कह रहे हैं वो सही है। और यही नहीं, वृंदा ग्रोवर तो ये तक कहती हैं कि मैं उनकी माता पिता की ओर से यहाँ हूं, कोर्ट में उपस्थित हूं। और वो माता-पिता जो हैं वो सीबीआई की जांच के लिए साथ आए थे। उन्हें लग रहा था कि सीबीआई जांच से हमें जल्दी न्याय मिलेगा, लेकिन अब इतनी जानकारियां घूम रही है कि उनको भी पता नहीं चल रहा है कि किस पर यकीन करे। इस पे सीजेआई कुछ देर के लिए मौन हो जाते हैं, पूरी बेंच को समझ नहीं आता कि क्या बोले। उसके बाद ये बात बाद में उठती है कि सीबीआई जो जांच कर रही है उसको जांच करने के लिए और वक्त दिया जाए।
बिल्कुल, और जिस तरह से इन दो वकीलों की इस समय कोलकाता केस में काफी चर्चा हो रही है, साथ ही कई लोगों का ये दावा है कि इन्हीं तरह की महिलाओं की जरूरत होती है इस केस में, जो बेधड़क तरीके से कोर्ट में जाकर के सीजीआई के सामने, जबकि वहां पे जो है बंगाल सरकार भी मौजूद होती है, सीबीआई भी मौजूद होती है, और उन सब के सामने जाकर के बेधड़क तरीके से अपनी बात रखती है। जो भी दर्शक हमें देख रहे हैं, सबसे पहले आपको बता दूं कि इंदिरा जयसिंह जो है पहले से ही वकालत में है, साथ ही इन्होंने कई ऐसे ऐसे मसले सुलझाए हैं जो आज तक मैं कहूंगी हिस्ट्री में काफी बड़े थे। जैसे आप भोपाल गैस ट्रेजेडी भी देख लीजिए। साथ ही जूनियर डॉक्टर्स की तरफ से जो इंदिरा जयसिंह वकील पेश हुई हैं, ये कौन है, इनके बारे में थोड़ा सा विस्तार से आप बताइए अभिषेक।
इंदिरा जयसिंह मुंबई में पढ़ी लिखी हैं, मुंबई में जन्मी है, बेंगलुरु यूनिवर्सिटी से इन्होंने बीए किया, बॉम्बे से एलएलएम किया, लेकिन डिग्रियों से ज्यादा इनकी चर्चा इस बात पे रहती है नंदिनी, ये सुप्रीम कोर्ट में जिस तरीके से अपनी बात रखती हैं, हाई कोर्ट में जिस तरीके से अपनी बात रखती हैं। ये सेम मामला एक था, एक आईएएस ऑफिसर ने यौन उत्पीड़न का केस किया था और केस किया था डीजीपी पर। ये केस इतना सुर्खियों में था कि डीजीपी केपीएस गिल तक जांच की आंच पहुंचने में और कार्रवाई होने में तमाम मुश्किलें आ रही थी, क्योंकि आप सोचिए कि अगर किसी राज्य के मुखिया पर ही ऐसे आरोप लगे हों और किसी आईएएस ऑफिसर ने लगाए हों तो न्याय दिलवाना कितना मुश्किल होगा। लेकिन इंदिरा जयसिंह ने इस केस में न्याय न सिर्फ दिलवाया बल्कि केपीएस गिल को दोषी भी माना गया था। तो इसके बाद इंदिरा जयसिंह का नाम और इसके बाद कई ऐसे केस आए। इंदिरा जयसिंह महिलाओं का अधिकार दिलाने वाली वो वकील हैं, जब कोर्ट में एक बार अटॉर्नी जनरल ने यह कहा था कि मैं इनके पति का नाम लिया था उन्होंने अटॉर्नी जनरल ने, तो उस वक्त इंदिरा जयसिंह भड़क उठी थी और उन्होंने कहा था कि मेरी अपनी पहचान है। तो आप सोचिए कि महिला अधिकारों के लिए लड़ने वाली इस तरीके की वकील अगर इन केसों को लड़ती हैं तो अपने आप में केस को देखने के बाद लगता है कि इंसाफ मिलना थोड़ा आसान हो सकता है।
अच्छा, जिस तरह से डॉक्टर के माता पिता की तरफ से भी जिन वकील को पेश किया गया है वृंदा ग्रोवर, ये भी काफी चर्चा में, और साथ ही जो इनका पीछे का इतिहास रहा है वो काफी ज्यादा बेहतरीन रहा है। वो कौन है वृंदा ग्रोवर?
वृंदा ग्रोवर का नाम तब आया था नंदिनी अभी सुर्खियों में, जब बिल्किस बानो के ग्यारह दोषियों के सजा के आदेश को इन्होंने खारिज करवाया था। बिल्किस बानो को कैसे गुजरात सरकार ने छोड़ा था, ये बिल्किस बानो के दोषियों को ये सब जानते हैं। उसके बाद इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में उठाया था मुद्दा। ये दिल्ली यूनिवर्सिटी और न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी से पढ़ी हुई हैं बाकायदा। ये इनके बारे में कहा यह तक जाता है कि पुलिस, न्यायिक अकादमी और तमाम अधिकारियों को वकालत की ट्रेनिंग देने के लिए इनको बुलाया जाता है। अब आप इस बात से समझ सकती हैं, साल 2013 में टाइम्स मैगजीन में ये 100 प्रभावशाली लोगों की लिस्ट में थी, यानी कि वृंदा ग्रोवर का नाम कानून के जानकार किस नजरिए से लेते हैं, आप इस बात को समझिए। लेकिन जब ये माता-पिता का पक्ष रखने जाती हैं तो इनके दिल में इस बात का दुख होता है कि माता-पिता को जिस सीबीआई पर भरोसा था वो अब भरोसा भी धीरे-धीरे टूट रहा है, क्योंकि न्याय मिलने में काफी देरी हो रही है।
इंदिरा जयसिंह का नाम जाना जाता है कि अगर इनके हाथ कोई भी बड़ा केस लग जाता है या कोई भी केस लगता है तो इन्होंने हमेशा इस केस में इंसाफ ही दिलाया है। साथ ही अगर वृंदा ग्रोवर की बात करूंगी तो वृंदा ग्रोवर का जो है वृंदा ग्रोवर का नाम भी जाने माने वकीलों में शामिल होता है। साथ ही इन्होंने घरेलू हिंसा, यौन उत्पीड़न जैसे मामलों में भी अपना बेहतरीन तरीके से योगदान दिया है, जो डॉक्टर के माता-पिता की तरफ से कोर्ट में आज पेश हुई थी। अभिषेक, आज की जो सुनवाई हुई है उससे कई लोग संतुष्ट हैं और कई लोग संतुष्ट नहीं हैं, क्योंकि कई लोगों का इस समय अभी तक ये मानना है कि सीबीआई की जांच में देरी हो, देरी हो चुकी, लेकिन जो सीजीआई का कहना है वो ये कहना है कि सीबीआई को ऑलरेडी पांच दिन की देरी से चीजें मिली हैं, जिसकी वजह से आपने जैसे कहा कि सीबीआई हैंडीकैप हो गई है। अब अगली सुनवाई में क्या होगा या अब इस केस में क्या नया मोड़ आने वाला है?
नहीं, अगली सुनवाई जो सीजेआई मतलब जो बेंच सुनवाई कर रही थी, अब अगली सुनवाई पे सीबीआई को फिर से ये बताना है कि जो इन्होंने वो जो धन शोधन वाला मामला था, जो ये करप्शन का चार्ज जो लगा है और करप्शन केस में जो ये जांच कर रही है सीबीआई, उसमें इनकी जांच कहां तक पहुंची है वो भी रिपोर्ट अगली सुनवाई पे इनको देनी है। लेकिन बड़ी बात यह है नंदनी कि जिस हिसाब से आज की सुनवाई हुई है, वो सुनवाई वाकई अपने आप में कई लोग ये सुनकर ये संतुष्ट होंगे कि पहले ममता बनर्जी डॉक्टरों से मिलती हैं, दो तीन मांगे मानती हैं, उसके बाद इधर सुनवाई होती है, तो ये अपने आप में ये मतलब राहत देने वाली खबर है कि एक तरफ एक महीने तक कुछ भी नहीं होता, सीबीआई के हाथ में जांच जाती है, उसके बाद सीबीआई भी परत दर परत सबूत खंगालते रहती है, उसके बाद अब सीजेआई के पास जब फ्रेश स्टेटस रिपोर्ट जाती है तो सुकून इस बात का होता है कि जो आरोपी हैं, जिन लोगों के नाम सीबीआई ने बंद लिफाफे में लिखे हैं, जिन लोगों के नाम वृंदा ग्रोवर, इंदिरा जयसिंह जैसी वकील ले रही हैं, जिन लोगों के नाम सीलबंद लिफाफे में सौंपे जाने की बात सीबीआई को हो रही है, उन तक सीबीआई पहुंच रही है। और ये जो ममता बनर्जी का एक्शन दिख रहा है ये उसी का परिणाम है। लेकिन अब अगले सुनवाई तक, जब अगली सुनवाई होगी तो वहां तक सीबीआई और किस किस को गिरफ्तार करती है, इस पर सबकी नजरें।
जिस तरह से इंदिरा जयसिंह और वृंदा ग्रोवर, मैं बता दूं अभिषेक, इन दोनों का बयान काफी ज्यादा जो है वायरल हो रहा है social media पे। जिस तरह से इंदिरा जयसिंह ने कपिल सिब्बल को फटकार लगाई, जिस तरह से कपिल सिब्बल ने लाइव स्ट्रीमिंग बंद करने की मांग कही, बहुत ही आ, मैं कहूंगी शर्मनाक बात है कि एक घटना हो चुकी है और उसके बाद आप जो है कोर्टरूम में या करके कहते हैं कि लाइव स्ट्रीम जो है आप बंद कर दीजिए क्योंकि इससे हमारी इमेज खराब हो रही है। हालांकि लाइव स्ट्रीमिंग जो है सीजीआई ने बंद नहीं करवाई, सीजेआई का कहना था कि अगर इस पे कोई खतरा हो रहा है तो उस पे हम संज्ञान लेने के लिए बैठे हैं। हालांकि आज का जो भी सुनवाई आज हुई है, इसके बाद से अब लोगों को उम्मीद है कि क्या पता इंदिरा जयसिंह और वृंदा ग्रोवर जैसी महिलाएं अगर इस केस में आ चुकी हैं और इस केस में आकर के बेधड़क तरीके से अपने बयान रख रही हैं, तो मेरे ख्याल से सीबीआई को भी अब जांच में देरी नहीं लगनी चाहिए। और साथ ही जिस 27 मिनट की वीडियो की जिसपे सीजीआई का मेन फोकस है कि उस वीडियो से ही कई सारे ऐसे राज हैं जो आरजीकर मेडिकल कॉलेज से खुल सकते हैं। अब अगले मोड़ पे इस केस में क्या होना है, सीबीआई क्या वो 27 मिनट की वीडियो के बाद कोई ऐसा सबूत पेश करेगी जिसके बाद संजय रॉय हो गया या संदीप घोष हो गए, या बंगाल सरकार की भी अगर बात करूं तो कई ऐसे राज क्या पता उस वीडियो से भी खुल के सामने आए। हालांकि इस समय डॉक्टर्स ने जो है पांच मांगे रखी हैं, लेकिन अभी बंगाल सरकार ने जिस तरह से तीन मांगे मांगी जो है पूरी की है, और डॉक्टर्स का कहना है कि हमें दो मांगे और भी पूरी करवानी है। और साथ ही सवाल फिर से वहीं आके खड़ा होता है कि आखिरकार उस डॉक्टर को इंसाफ कब मिलेगा, क्योंकि जितनी भी कार्रवाई आपने की है, जिस तरह से थ्री मैपिंग से लेके तमाम तरह की चीजें जो है सीबीआई करती चली आई है, और अब उम्मीद की जा रही है कि अब दूसरी सुनवाई पूरी हो चुकी है और अब सीबीआई सबूत जुटाने में कौन सा नया तरीका अपनाती है, ये देखने वाली बात होगी। आपका इस वीडियो के बारे में क्या कहना है, आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं।